तो बहुत से लोगों का कमेंट्स आया था और आप लोग पूछ रहे थे कि Shahjad भाई ज़रा जीसीसी के बारे में समझा दीजिए। यानी कि हम लोग जब भी जाते हैं कहीं वीज़ा अप्लाई करने के लिए तो ज़्यादातर लिखा रहता है कि भाई GCC experience मोस्ट है। यानी कि हमें ये बता दीजिए कि ये जीसीसी क्या है और जीसीसी के अंदर कौन-कौन से देश आते हैं, उसके बारे में थोड़ा डिटेल्स में हमें समझा दीजिए कि ये जीसीसी क्या है। देखिए भाई, जितने भी रिटर्नर हैं उनको ऑलमोस्ट मालूम होगा कि भाई जीसीसी के अंदर कौन-कौन से देश आते हैं। बाकी जो फ्रेशर हैं उनको नहीं मालूम है कि भाई जीसीसी के अंदर कौन-कौन से कंट्री आता है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि भाई जीसीसी के अंदर कौन-कौन से देश आते हैं और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि वहाँ पर कौन सा करेंसी चलता है। उससे आपको ये होगा कि अगर आप किसी भी कंट्री के लिए अप्लाई करोगे ना, तो अगर आपका सैलरी लगेगा कुछ भी, तो आपको डिटेल्स में मालूम पड़ जाएगा कि भाई इंडिया का हमारा इतना बनेगा आठ घंटे का, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार और सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद Shahjad और आप देख रहे हो Shahzad diwana व्लॉग्स। तो आज बात करेंगे gcc country के बारे में। उससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई जितने लोगों को मालूम है कि भाई जीसीसी के अंदर कौन-कौन से कंट्री आता है वो इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, इसलिए कि भाई समय बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। मैं नहीं चाहता हूं कि आपका समय लॉस करूं, और जिनको नहीं मालूम है वो इस वीडियो को एंड तक देखना, आपको डिटेल्स में समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसलिए कि मैं भी तय यही कर लिया हूं कि आपको इतने अच्छे से सिखा दूंगा भाई कि किसी से पूछना नहीं पड़ेगा, आप आसानी से वीजा अप्लाई कर सकोगे। और आजकल अच्छा खासा रिजल्ट देखने को मिल रहा है। मेरे जितने भी जो सब्सक्राइबर हैं, पहले ऑफर लेटर का भेजते थे कॉपी के, Shahjad भाई मेरे पास ऑफर लेटर आया है, ठीक है, या कंपनी के बारे में पूछते थे, लेकिन आजकल डायरेक्ट वीज़ा भेज रहे हैं कि Shahjad भाई मेरा वीज़ा आ गया, Shahjad भाई मैं इस कंट्री में जा रहा हूँ। तो यार ये बहुत खुशी की बात है। और अब मुझे थोड़ा थोड़ा प्राउड फील हो रहा है कि हाँ भाई कुछ तो अच्छा कर रहे हैं, यानी कि जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं उनको अच्छा खासा नॉलेज मिल रहा है और वो वीज़ा अप्लाई करना चालू कर दिए हैं, ठीक है। तो चलते हैं मेन पॉइंट की ओर कि भाई GCC experience क्या है, ठीक है, या gcc country क्या है। तो पहले आप जीसीसी का फुल फॉर्म समझ लीजिए। जीसीसी का फुल फॉर्म होता है gulf cooperation council, यानी कि ये एक ऐसा संस्था है जो अठारह सौ इक्यासी में बनाया गया था, ठीक है। और इसके अंदर कौन-कौन से कंट्री आते हैं उसका नाम सुन लीजिए। इसमें छह कंट्री आता है, ठीक है। तो पहला जो कंट्री है वो है यूएई, ठीक है। दूसरा जो कंट्री है वो है सऊदी अरबिया, तीसरा जो कंट्री है वो है कतर, और चौथा जो कंट्री है वो है बहरीन, और पांचवा जो कंट्री है वो है कुवैत, और छठा जो कंट्री है वो है ओमान। यानी कि जीसीसी के अंदर ये छह कंट्री आता है। तो आप अगर कोई भी रिक्वायरमेंट देखते हो वहाँ पर लिखा रहेगा कि भाई GCC experience चाहिए, तो यानी कि ये छः कंट्री में अगर आप काम किए हो तभी आप अप्लाई कर सकते हो। तो क्लियर हो गया कि जीसीसी के अंदर ये छः कंट्रियाँ आता है, ठीक है।
अब चलते हैं करेंसी की ओर कि भाई ये छः कंट्री का करेंसी अपना इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो कितना होता है, ठीक है। तो यूएई में क्या चलता है तो
दिरहम चलता है और एक दिरहम इंडिया का बीस रुपये समथिंग होता है। अगर आप दुबई का वीज़ा लगाने जा रहे हो और आपका सैलरी दुबई का एक दरहम है तो इंडिया का बीस हज़ार हो जाएगा।
उसके बाद बात करते हैं सऊदी अरबिया का, तो सऊदी अरबिया का भी एक रियाल इंडिया का कितना होगा, बीस रुपये समथिंग होगा, ठीक है। उसके बाद करते हैं कतर में, तो कतर में भी रियाल चलता है, तो कतर का एक रियाल इंडिया का बीस रुपये। यानी कि इन तीनों कंट्री में आप जाने के लिए अप्लाई करते हो तो सीधा समझ लेना कि अगर आपका हज़ार रियाल है तो इंडिया का आपका बीस हज़ार होगा, अगर पंद्रह सौ रियाल है तो इंडिया का आपका तीस हज़ार होगा। तो आप लोग समझ गए हैं कि तीन कंट्री का जो ये रियाल है वो इंडिया का बीस रुपये बनेंगे, ठीक है। अब चलते हैं अगले कंट्री की ओर, तो अगला कंट्री है बहरीन, और बहरीन में क्या चलता है तो भाई दिनार चलता है। क्या बहरीन में दिनार चलता है, वो होता है एक बहरीनी दिनार इंडिया का एक सौ निन्यानवे रुपये। उसके बाद चलते हैं अगले कंट्री की ओर, तो अगला कंट्री है कुवैत। कुवैत में भी दिनार चलता है, तो कुवैत का एक दिनार इंडिया का हो जाएगा दो सौ अड़तालीस रुपये अभी, यानी अभी मैं जब वीडियो बना रहा हूं तो दो सौ अड़तालीस रुपये है। और कुवैती दिनार दुनिया का सबसे बड़ा करेंसी है, ठीक। चलते हैं लास्ट कंट्री की ओर, और वो है लास्ट कंट्री ओमान। ओमान में क्या चलता है तो ओमानी रियाल चलता है, लेकिन भाई ये रियाल सऊदी दुबई की जैसा रियाल नहीं है, यानी ओमानी एक रियाल इंडिया का एक सौ चौरानवे रुपये होगा, ठीक है। यानी इंडिया का एक सौ चौरानवे रुपये ये होता है। ये नहीं आप लोग समझ लेना कि भाई ये भी रियाल है और वो भी रियाल है, नहीं, इसमें फ़र्क है। ये एक रियाल इंडिया का एक सौ चौरानवे रुपये होगा और सऊदी दुबई और कतर का जो रियाल है एक रियाल इंडिया का बीस रुपये होगा, यानी काफ़ी फ़र्क है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गए होंगे कि भाई जीसीसी के अंदर कौन-कौन से कंट्री आता है, साथ ही साथ आप लोग करेंसी भी समझ गए होंगे। मैं ये वीडियो इसलिए बनाया है कि भाई हर कोई परफेक्ट नहीं है, यानी जो परफेक्ट है उनको नॉलेज होगा और नहीं भी होगा तो वो गूगल से ले सकते हैं, लेकिन कुछ हमारे ऐसे भी सब्सक्राइबर हैं जिनको नहीं मालूम है, तो भाई मेरा फ़र्ज बनता है कि उनको भी सिखाऊं कि वीज़ा अप्लाई कैसे होगा और कौन-कौन से कंट्री में कैसा जॉब मिलता है, ये सब मेरा काम है, ठीक है। तो मैं अपना काम बहुत ही ईमानदारी से कर रहा हूँ और आप लोगों से भी मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप लोगों का मेरा काम अच्छा लग रहा है तो भाई इस वीडियो को शेयर करो और जो सब्सक्राइबर का ग्राफ थोड़ा बराबर चल रहा है उसको थोड़ा उठाओ यार, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। और हर बार की तरह कहना चाहता हूँ कि सुनो सबकी, करो अपने दिल की। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। Take care.